हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपाली और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं ज्वार की खिचड़ी कैसे बनाते हैं। चावल और मूंग दाल की खिचड़ी तो आपने खाई होगी, वो बहुत ही स्वादिष्ट होती है। वैसे ही ये ज्वार की खिचड़ी भी बहुत सॉफ्ट और स्वादिष्ट होती है। तो उसके लिए मैंने एक छोटी कटोरी ज्वार लिया है और इसको रात भर मैंने पानी में भिगो के रखा था। ज्वार थोड़ा हार्ड होता है, जल्दी भीगता भी नहीं है, ज़्यादा पकता जल्दी पकता भी नहीं है। तभी इसको मैं सीटियाँ दूँगी। तो कुकर का एक टिन लिया है मैंने, उसमें थोड़ा ज़्यादा ही पानी डालना है क्योंकि यहाँ पे हमें दस सीटियाँ लगानी है। तो दस सीटियाँ मैंने लगा दी है। आप देख सकते हैं ज्वार कितना सॉफ्ट हो गया है, फूल गया है, थोड़ा फूट भी गया है। एकदम सॉफ्ट पकाना है हमें इसको, इसलिए दस सीटियाँ लगाई मैंने। अगर दस सीटी में भी आपका सॉफ्ट नहीं पका है तो आपको थोड़ी और सीटियाँ लगानी पड़ेंगी। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। तो अभी इसको तड़का देने हैं हमें। तो एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच घी लिया है। गैस थोड़ा स्लो करेंगे क्योंकि घी जल्दी जल जाता है। तो इसमें अभी एक छोटा चम्मच राई डाल देंगे। राई थोड़ी तड़कने लगी है। अब इसमें आधा छोटी चम्मच जीरा, कुछ सेकंड रुकेंगे, जीरा को फूलने देंगे। अब इसमें प्याज डालना है। एक प्याज है बारीक काट लिया है, उसके साथ ही सात आठ कड़ी पत्ते। तो ये दोनों को अच्छे से मिक्स करना है और भूनना है। प्याज सॉफ्ट होना चाहिए या फिर ट्रांसपेरेंट। तो तड़के में प्याज को मैंने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें वन फोर छोटी चम्मच हींग डाल देंगे। अब इसको भी एक बार मिक्स करके, अब एक टोमेटो मैंने बारीक काट लिया है, उसको डाल देंगे। अब ये टमाटर को हमें अच्छे से गलाना है इस तड़के में। तो एक बार टमाटर अच्छे से मिक्स करके हम इसमें एक चम्मच तीखी मिर्ची पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्ची पाउडर जो हम घर में रेगुलर यूज़ करते हैं वही यूज़ करनी है। एक छोटी चम्मच डालनी है। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, सिंपल सी खिचड़ी बना सकते हैं आप। तो लाल मिर्ची पाउडर डालने के बाद एक बार मैंने मिक्स किया है। गैस एकदम धीमी रखनी है और ढक्कन डाल के इसको पकाना है। तो ये स्टीम में, बाफ में ये टमाटर गल जाएगा अपना। तो बीच बीच में चेक करना है। तेल अच्छे से छूट गया है मगर टमाटर अभी तक सॉफ्ट नहीं हुए। तो चम्मच के पीछे के साइड से मैं चेक कर रही हूँ दबा दबा के, तो अभी तक सॉफ्ट नहीं हुआ, थोड़ा और पका लेते हैं। तो गैस एकदम धीमी रखनी है। अब दिखने में ही हमारा टमाटर सॉफ्ट दिख रहा है। तो इसको चम्मच की सहायता से पीछे के साइड से उसको स्मैश कर लेंगे। जितना हो सके उतना हमें स्मैश कर लेना है। स्मैश करके थोड़ा ड्राई बनाना है इसको।
ताकि कलर अच्छा आए हमारे खिचड़ी को। जितना टमाटर पकेगा उतना अच्छा कलर आएगा और स्वाद भी बहुत बढ़ जाता है जितना टमाटर को भूनेंगे। तभी ये हो चुका है। बस अभी इतना ही करना है। अब इसमें जो हमने पका के रखा था सीटियाँ लगा के, वो jowar डालनी है। इस खिचड़ी के लिए jowar हमें सॉफ्ट ही पकनी चाहिए, हार्ड नहीं चलेगी, नहीं तो खाते समय बहुत तकलीफ़ हो जाएगी, चबाते चबाते थक जाएंगे। क्योंकि jowar बहुत हार्ड होती है, पकने में टाइम लगता है, इसलिए हमें भिगोना पड़ता है इसको रात भर और दस सीटियाँ लगानी पड़ती है। तो अभी मैंने इसको सब मिक्स कर लिया है और ये पानी पूरा सूखने तक हमें इसको पकाना है। नमक डाल देते। मैंने jowar को सीटी लगाई थी उस टाइम पे भी थोड़ा सा नमक डाला था, इसलिए अभी थोड़ा कम नमक डाला है। तभी इसका पानी पूरा सूख गया, आप देख सकते हैं। पूरा एकदम ड्राई नहीं करना, हल्का सा गीला रखना है हमें। देखिए कितनी मस्त हमारी खिचड़ी बन गई है, खाने में इतनी ही स्वादिष्ट है, सॉफ्ट है। तो अभी इसको सर्व कर लेते हैं। गरम-गरम ये बहुत अच्छी लगती है। आप चाहे तो इस पर एक घी का चम्मच डाल के इसको खा सकते हैं। बहुत ही मस्त बढ़िया बनी है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर करें। साथ में ही जो बाजू की बेल आइकन है उसको भी प्रेस करें ताकि मेरे लेटेस्ट जो वीडियो का नोटिफिकेशन है आपको मिले।